अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम CS507 के Assignment 1 के सलूशन के बारे में देखेंगे। हमारे हमारे पास दो क्वेश्चन हैं और टीचर वैसे सख्त इसकी मार्किंग करते हैं, तो आपने यहाँ से कॉपी पेस्ट नहीं करना। अगर आप चैट जीपीटी से भी बना रहे हैं या कोई ऑनलाइन टूल से, तो आपने इसकी रिफ्रेजिंग ज़रूर करनी है। ठीक है, सिनेरियो यहाँ से रीड कर लेना है। वो कहता है identify which of two system describes inventory management or budgetary control is an example of an open loop system and which is closed loop system। तो हमारे पास जो इन्वेंट्री मैनेजमेंट सिस्टम है वो ओपन लूप सिस्टम है और बजट वाला जो सिस्टम है वो हमारे पास क्लोज लूप सिस्टम है। क्यों? क्योंकि जो हमारी इन्वेंट्री मैनेजमेंट सिस्टम है उसमें हम रिपोर्ट्स वगैरह जनरेट करते हैं, ठीक है, और ये हमें but does not use them to adjust inventory orders or production levels। ठीक है, हमें ये नहीं पता होता कि प्रोडक्शन लेवल पे कितनी इन्वेंट्री जनरेट हो रही है, इन्वेंट्री के ऑर्डर्स कितनी हैं, ठीक है, इसलिए ये ओपन लूप सिस्टम है। बजट वाला हमें एक बजट को ट्रैक करके चलना पड़ता है कि कौन सी इन्वेंट्री के लिए कितना हमें एस्टिमेट चाहिए होता है बजट। दूसरा आपके पास है, वो कहता है explain your reasoning by discussing the characteristics of open and closed loop system and how these characteristics apply to each system in the scenario। ठीक है, आपने वैसे ये इंटरनेट से गूगल से उठा लेना है, इसका ओपन लूप सिस्टम होता क्या है और इसकी टाइप्स कितनी होती हैं, क्लोज्ड लूप सिस्टम क्या होता है आपके पास, ठीक है, और ये किस तरह से बेनिफिशियल है, करेक्टरिस्टिक्स इनके क्या हैं, वो यहाँ से देख लेने हैं। दूसरा आपके पास क्वेश्चन है, यहाँ पे आपके पास एक सीआरएम है, कस्टमर रिलेशन मैनेजमेंट सिस्टम आपके पास, और एक पॉइंट ऑफ सेल आपके पास मैनेजमेंट सिस्टम है। ठीक है, तो इनको देखते हुए वो कहता है what are the potential impacts of a new CRM on customer insights compare to an enhanced point of sale system। देखें, जो सीआरएम सिस्टम होता है वो कभी कभी आपको मतलब ज़्यादा प्रॉफिट दे के जाता है ऑन the basis of, या फिर कंपैरिजन करें पॉइंट ऑफ सेल सिस्टम के साथ, तो ठीक है। वैसे यहाँ से आपने रीड आउट कर लेना है कि क्या क्या चीज़ें इसमें ज़रूरत होती हैं कि न्यू सीआरएम आपका कैसे इम्पेक्ट करता है enhance point of point of sale system से। ठीक है, नीचे enhance point of sale system हमारे पास है। ठीक है, इसमें हमारा क्योंकि पहले से ही सब कुछ बना होता है, ठीक है, इम्प्रूव्ड चेकआउट एक्सपीरियंस होता है, immediate transaction data, limited custom customer insights वगैरह होती हैं। और नीचे एक और लास्ट हमारे पास क्वेश्चन है, वो कहता है how should you the management team evaluate the strategic importance of CRM versus POS upgrades in enhancing customer service।
ठीक है, तो इसके लिए आपके पास जो स्ट्रेटजीज़ होती हैं वो यहाँ पे आपने लिखनी है कि कस्टमर सर्विस गोल्स आपके पास क्या हैं, लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म इम्पैक्ट क्या है दोनों सिस्टम का, डेटा इंटीग्रेशन किस तरह से की जाती है, ये दोनों चीज़ें आपने कंपेयर करनी है दोनों के पॉइंट ऑफ व्यू के साथ। ठीक है, तो आप ये वैसे सिंपल असाइनमेंट है, इसमें कोई ऐसी रॉकेट साइंस वाली बात नहीं है, गूगल से भी कॉपी पेस्ट कर सकती हैं।